शारदीय नवरात्रि सनातन धर्म के प्रमुख त्योहारों में से एक माना जाता है। इसे देश भर में बड़े ही उत्साह और धूमधाम से मनाया जाता है। नवरात्रि का यह पावन पर्व अश्विन अमावस्या के खत्म होने के अगले दिन से शुरू होता है। इस बार शारदीय नवरात्रि तीन अक्टूबर वीरवार से शुरू हो रहे हैं और यह बारह अक्टूबर तक चलेंगे। नौ दिनों तब धूमधाम से मनाया जाने वाला यह त्योहार माँ दुर्गा को समर्पित होता है। इन दिनों माता रानी की पूजा अर्चना की जाती है और भक्त माँ को प्रसन्न करने के लिए व्रत पूजन और तमाम तरह के उपाय करते हैं। शारदीय नवरात्रि के दौरान कुछ विशेष उपाय करने से माता रानी खुश होती हैं और आपकी हर मनोकामना पूरी करती हैं। घर खरीदने के लिए करें ये उपाय। यदि आप खुद का घर बनाना या खरीदने के बारे में सोच रहे हैं तो इसके लिए नवरात्रि में मिट्टी का छोटा सा घर बनाकर पूजा स्थल में रख दें। ऐसा करने से माता रानी आपका ये सपना जल्दी सच करेंगी। उन्नति के लिए उपाय। नवरात्रि के दौरान किसी भी दिन घर में तुलसी का पौधा लगाएं। अगर आपने घर में पहले से तुलसी का पौधा है तो एक सिक्के के साथ अपनी मन्नत मांगें। फिर इस सिक्के को तुलसी के नीचे मिट्टी में दबा दें। इससे आपकी उन्नति के नए मार्ग प्रशस्त होंगे। गृह के क्लेश दूर करने के उपाय। अगर आपने घर में हमेशा तनाव का माहौल रहता है तो नवरात्रि में नौ दिनों तक लगातार पान के पत्ते पर केसर को रखकर दुर्गा स्तोत्र और दुर्गा नामावली का पाठ करें। इससे घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह होने लगेगा। धन प्राप्ति के उपाय। अगर आपके साथ पैसों की समस्या रहती है तो आप नवरात्रि में एक पान के पत्ते पर गुलाब की कुछ पंखुड़ियां रखें और माँ दुर्गा को अर्पित करें। माना जाता है कि ऐसा करने से धन आगमन के रास्ते खुलते हैं। इस उपाय से आपको पैसों की तंगी का सामना नहीं करना पड़ेगा। तरक्की के लिए करें ये उपाय। नौकरी में प्रमोशन और व्यापार में बढ़ोतरी करने के लिए नवरात्रि के दौरान आप एक पान का पत्ता लें और इसके दोनों तरफ सरसों का तेल लगा दें। इसके बाद इसे माँ दुर्गा को अर्पित करें। पान के पत्ते को अपने सिर के पास रखकर सोएं। इसके बाद अगले दिन सुबह उठकर इस पान के पत्ते को किसी दुर्गा मंदिर के पीछे रख दें। ऐसा करने से नौकरी या व्यापार में आपकी सभी बाधाएं दूर हो जाएंगी। साथ हाई माता रानी आपकी हर मनोकामना पूर्ण करेंगी, क्योंकि ये खास उपाय बहुत ही सार्थक और सिद्ध उपाय होते हैं। बस इनको करने का तरीका बहुत सावधानी पूर्वक होना चाहिए। साथ ही माता रानी को प्रसन्न करने के और भी बहुत सारे उपाय होते हैं जिनसे माता रानी प्रसन्न होती है, क्योंकि बताया जाता है कि नवरात्रों के नौ दिनों तक माता रानी धरती पर निवास करती है और सभी भक्तों की हर मनोकामना पूर्ण करती है।
तो आपको भी ध्यान रखना है, बस उपायों को करते समय सावधानी बरतनी है। नवरात्रि के नौ दिनों में माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों की पूजा की जाती है। नवरात्रि के दिनों में भक्त माता दुर्गा को प्रसन्न करने के लिए तरह तरह के उपाय करते हैं। ज्योतिष शास्त्र में माँ दुर्गा का प्रसन्न करने के लिए लौंग के कुछ विशेष उपाय बताए गए हैं। चैत्र नवरात्रि में लौंग के इन उपायों व टोटकों के करने से माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों का आशीर्वाद मिलता है और सभी मनोकामनाएँ पूर्ण होती हैं। साथ ही ग्रह नक्षत्रों का शुभ प्रभाव भी मिलता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में बताया गया है जो अगर आपके हाथ से छूटकर नीचे गिरती हैं तो यह संकेत देती हैं कि आपके जीवन में परेशानियाँ आने वाली हैं। आइए इस लेख के ज़रिए इन चीज़ों के बारे में विस्तार से जानते हैं। देखा जाता है कि सभी लोग अक्सर जल्दबाजी में रहते हैं और इस जल्दबाजी में उनके हाथ से कुछ चीज़ें गिर जाती हैं। वैसे तो यह एक सामान्य बात है, लेकिन वास्तुशास्त्र में इसे बेहद अशुभ माना जाता है। इन चीज़ों का गिरना आपके जीवन में आने वाले संकट की ओर संकेत करता है, इसलिए इन्हें कभी भी नज़रअंदाज करने की गलती न करें। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में बताया गया है जो अगर आपके हाथ से छूटकर नीचे गिरती हैं तो यह संकेत देती हैं कि आपके जीवन में परेशानियाँ आने वाली हैं। आइए इस लेख के ज़रिए इन चीज़ों के बारे में विस्तार से जानते हैं। दूध का गिरना अशुभ। आपको बता दें कि वास्तुशास्त्र के अनुसार दूध को चंद्रमा का कारक माना गया है। वास्तुशास्त्र के अनुसार अगर गैस पर रखा दूध उबलकर नीचे गिर जाए या आपके हाथ से दूध का गिलास गिर जाए तो इसे शुभ नहीं माना जाता है। कहा जाता है कि दूध का गिरना आर्थिक परेशानियों की ओर संकेत करता है। काली मिर्च का ज़मीन पर गिरना अशुभ। अगर काली मिर्च आपके हाथ से गिर जाए तो इसे बहुत ही अशुभ संकेत माना जाता है। हाथ से काली मिर्च का बिखरना या गिरना नकारात्मकता को बढ़ावा देता है। खाना का गिरना क्या संकेत देता है? कहते हैं कि खाना खाते समय या खाना परोसते समय खाने का गिरना वास्तुशास्त्र में बहुत ही शुभ माना जाता है और घर में दरिद्रता का संकेत देता है। नमक हमारे जीवन में बहुत ही महत्वपूर्ण है। नमक न केवल खाने का स्वाद बढ़ाने का काम करता है, बल्कि इसका सौभाग्य से भी गहरा संबंध माना जाता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कहा जाता है कि नमक को चंद्रमा और शुक्र का प्रतिनिधि माना जाता है। इसीलिए कहा जाता है कि अगर आपके हाथ से नमक गिर जाए तो यह बहुत ही अशुभ होता है। इसका मतलब है कि आपके जीवन में परेशानियाँ आने वाली हैं। साथ ही बताया जाता है कि जो व्यक्ति जानबूझकर अगर नमक को ज़मीन पर गिराता है तो उसे अगले जन्म में उसका कर्ज चुकाना पड़ता है। नवरात्रि के पावन मौके पर कुछ खास चीज़ें घर लाना बहुत शुभ माना गया है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इन चीज़ों को घर लाने से माता रानी की कृपा बनी रहती है और कभी भी धन धान्य की कमी नहीं होती। हिंदू धर्म में शारदीय नवरात्रि के पर्व का विशेष महत्व है।
नौ दिनों तक चलने वाला ये पावन त्योहार माँ दुर्गा को समर्पित है। इन दिनों देवी दुर्गा के नौ स्वरूपों की पूजा की जाती है। कहते हैं कि इन दिनों जो भी भक्त माता रानी से सच्चे दिल से कुछ भी मांगता है तो माँ अपने भक्तों की पुकार को खाली नहीं जाने देती। भक्त भी अपनी माँ के स्वागत में कोई कसर नहीं छोड़ना चाहते। वे पूरे नौ दिनों उपवास करते हैं और माँ की आराधना में लीन हो जाते हैं। आपको बता दें, धार्मिक मान्यताओं के अनुसार नवरात्रि पर कुछ विशेष चीज़ें लाना बहुत शुभ माना गया है। कहते हैं कि इन चीज़ों को घर लाने से माँ दुर्गा बहुत प्रसन्न होती हैं और अपने भक्तों पर कृपा बनाए रखती हैं। तो चलिए जानते हैं उन खास चीज़ों के बारे में घर ले आएँ। चांदी का सिक्का धार्मिक रूप से नवरात्रि में चांदी का सिक्का घर लाना बेहद ही शुभ माना जाता है। इसे माँ लक्ष्मी का प्रतीक माना गया है। कहते हैं कि चांदी के सिक्के को लाकर उसे मंदिर में स्थापित कर पूजने से घर में बरकत बनी रहती है और पैसों की कमी नहीं होती। ऐसे में आप भी इस नवरात्रि चांदी का सिक्का अपने घर ला सकते हैं। हालांकि धार्मिक रूप से जिस सिक्के पर माँ लक्ष्मी और भगवान गणेश की तस्वीर बनी हो, उसे ज़्यादा पवित्र माना जाता है। तुलसी का पौधा धार्मिक रूप से बहुत शुभ माना जाने वाला तुलसी का पौधा अगर अभी तक आपके घर में नहीं है तो इस नवरात्रि एक तुलसी का पौधा ज़रूर खरीद लाएं। नवरात्रि के पावन मौके पर इसे लाना बेहद ही शुभ माना जाता है। कहते हैं कि इन दिनों रोज़ाना माँ तुलसी के आगे दिया लगाने और जल देने से माता रानी प्रसन्न होती हैं और घर में सुख शांति बनी रहती है। माँ लक्ष्मी की तस्वीर। नवरात्रि में माता लक्ष्मी की तस्वीर या मूर्ति लाना भी बहुत शुभ माना जाता है। कहते हैं कि नवरात्रि में माँ दुर्गा की ही स्वरूप देवी लक्ष्मी की पूजा करने से घर में हमेशा सुख और समृद्धि बनी रहती है। हालांकि मूर्ति या तस्वीर लाते समय ध्यान रखें कि माता लक्ष्मी बैठी हुई मुद्रा में हो। धार्मिक रूप से इसे ही शुभ बताया गया है। माता रानी के सोलह श्रृंगार। नवरात्रि में माता रानी का सोलह श्रृंगार करना बहुत ही शुभ माना जाता है। कहते हैं कि जो महिलाएं नवरात्रि में माँ दुर्गा को सोलह श्रृंगार अर्पित करती हैं, उन्हें अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है। ऐसे में आपको नवरात्रि में ज़रूर माता रानी के लिए श्रृंगार का सामान लाना चाहिए। आप अपने घर में विरामण माता रानी की मूर्ति या तस्वीर का श्रृंगार भी कर सकती हैं। नवरात्रि में इसका बहुत महत्व बताया गया है। करें कलश की स्थापना। नवरात्रि के पहले दिन कलश की स्थापना करने का विशेष महत्व है। ऐसे में आप नवरात्रि में कलश ज़रूर खरीदें। आप अपनी सामर्थ्य अनुसार मिट्टी, पीतल, सोना या चांदी कैसा भी कलश खरीद सकते हैं। इस कलश में नारियल और आम के पत्ते लगाकर माता की चौकी पर स्थापित करें। कहते हैं कि ऐसा करने से भक्तों को माता रानी का विशेष आशीर्वाद प्राप्त होता है।